So hey everyone, welcome back to Chem ray once again. तो जैसा कि आप जानते हैं, आज का टॉपिक है हमारा वाटर। वैसे तो आप सभी ने इसके बारे में थोड़ा बहुत डिटेल पढ़ा होगा, but now let's start it. Okay, तो सबसे पहले बात ये आती है कि आखिर वाटर का फॉर्मूला क्या है। तो ये तो हम सबको पता है कि भाई वाटर का फॉर्मूला क्या H2O है। अब इसका केमिकल नेम क्या होता है? तो इसका केमिकल नेम होता है डाईहाइड्रोजन ऑक्साइड, ठीक। और इसका जो मॉलिक्यूलर मास है उसको निकालने के लिए आप देख सकते हो, पहले हाइड्रोजन कितने हैं हमारे पास, टू, तो हमने वन इंटू टू करा, प्लस जो हमारा ऑक्सीजन का मास नंबर होता है यानी कि सिक्सटीन इंटू वन, क्योंकि यहाँ पे एक ऑक्सीजन प्रेजेंट था, तो वो हमारा कितना हो गया, हमारे पास आ गया एटीन ए एम यू, ठीक। जैसा आप देख सकते हो एटीन ए एम यू, ठीक। अब नीचे मैंने यहाँ पे स्ट्रक्चर बना रखा है, तो ओ है, ओ से बॉन्डेड यहाँ पे दो हाइड्रोजन यहाँ पे मेंशन्ड है, ठीक, एक हाइड्रोजन इधर और एक हाइड्रोजन इधर। अब नेक्स्ट चीज आती है जो हमारे पास, वो ये है कि जो हमारा वाटर मॉलिक्यूल है ये हमारा कोवेलेंट बॉन्डिंग शो करता है। कौन सी बॉन्डिंग शो करता है? कोवेलेंट बॉन्डिंग शो करता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब कोवेलेंट बॉन्डिंग क्या होती है? तो कोवेलेंट बॉन्ड तब फॉर्म होते हैं जब शेयरिंग हो रही होती है। अब यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे हाइड्रोजन जो है वो अपना एक इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ शेयर कर रहा है, ठीक। तो ये हमारे पास क्या हो गई, ये हमारी हो गई कोवेलेंट बॉन्डिंग, ठीक है। अब नेक्स्ट बात आती है कि जो वाटर है वो बेसिकली तीन स्टेट्स में एग्जिस्ट करता है। पहला सॉलिड स्टेट, दूसरा लिक्विड स्टेट और तीसरा हमारे पास क्या है, गैसियस स्टेट, ठीक। तीनों सॉलिड में आइस की तरह, लिक्विड में वाटर की तरह और गैस में वाटर वेपर की तरह, ठीक। अब नेक्स्ट चीज आती है कि आखिर वाटर जो है उसको universalsolvent क्यों कहा जाता है, ठीक है। तो वाटर को universalsolvent कहने के पीछे का रीजन ये है कि उसके पास एबिलिटी होती है कि वो हर चीज को अपने अंदर डिसॉल्व कर लेता है। मतलब वाइड रेंज ऑफ सब्सटेंसेस, बहुत से सब्सटेंसेस ऐसे हैं जो वो डिसॉल्व कर सकता है, इसी वजह से उसको universalsolvent भी कहा जाता है। अब कुछ आती हैं प्रॉपर्टीज, तो सम फिजिकल प्रॉपर्टीज में सबसे पहले बात हम लोग करेंगे कि आखिर जो हमारा प्योर वाटर होता है उसका कलर क्या होता है। तो वो हमारा कलरलेस होता है। प्योर वाटर क्या होता है? कलरलेस होता है, ऑर्डरलेस होता है और टेस्टलेस भी होता है। ये मैं प्योर वाटर की बात कर रही हूँ। अब नेक्स्ट चीज आती है कि इसका बॉइलिंग पॉइंट कैसा होता है। तो जो प्योर वाटर है वो बॉईल करता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे, ठीक। और फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है? फ्रीजिंग पॉइंट होता है इसका जीरो डिग्री सेल्सियस, या फिर इसी को हम लोग कहते हैं मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस भी, ठीक।
अब नेक्स्ट चीज आती है कि एक और प्रॉपर्टी है इसकी जिसे हम लोग कहते हैं एनोमलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर, ठीक। एनोमलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर, ये वाटर की जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, ठीक है। It is very important, I am marking it star, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों है अब इसे समझते हैं। जैसा कि इसका नाम है एनोमलस एक्सपेंशन, तो ये जो है एक एबनॉर्मल प्रॉपर्टी है वाटर की, जिसमें क्या होता है कि जो वाटर है वो कंट्रैक्ट करने की जगह एक्सपैंड करने लगता है, कि जैसे ही उसका टेम्परेचर कहाँ पहुँच जाता है, 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे, जैसे ही मतलब वाटर 4 डिग्री सेल्सियस या उसके नीचे वाले टेम्परेचर पे जाता है तो instead of expanding it starts contracting, ठीक। और यही वजह है जिस वजह से जो हमारे एक्वेटिक एनिमल्स हैं वो सर्वाइव कर पाते हैं, क्योंकि इससे होता क्या है, जो वाटर, अ, मतलब जो लैंड मतलब जो रिवर्स होती हैं उसमें टॉप लेयर तो फ्रीज हो जाती है, बट नीचे वाटर का टेम्परेचर मेंटेन रहता है, नीचे का वाटर नहीं फ्रीज हो रहा होता है। ये सब होता है किसकी वजह से, एनॉमलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर की वजह से, ठीक। अब नेक्स्ट चीज आती है वो है latent heat of fusion of ice. अब ये क्या होता है, तो जितना अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड होती है आइस को चेंज होने के लिए किसमें, वाटर स्टेट में, उसे कहा जाता है latent heat of fusion of ice. अब इसकी एक स्पेसिफिक वैल्यू है जिसे आप याद कर सकते हो, जो कि है 336 जूल पर ग्राम या फिर कैलोरीज में भी 80 कैलोरी पर ग्राम्स, ठीक। अब जैसे ये लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन है, उसी तरह लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन भी होती है। तो अब ये क्या होगी, तो जो एनर्जी रिक्वायर्ड होती है to change water into vapour state, ठीक है, and its boiling point without changing its temperature, यानी कि उसका टेम्परेचर नहीं चेंज करेगा, लेकिन वो जो एडिशनल एनर्जी उसे रिक्वायर्ड होती है कि वो चेंज हो जाए वेपर स्टेट में, उसे कहा जाता है लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, ठीक। इसकी स्पेसिफिक वैल्यू क्या होती है, 2268 जूल पर ग्राम्स, ठीक। और कैलोरीज में इसको आप कह सकते हो 540 कैलोरीज पर ग्राम। होप कि आप ये समझ गए होंगे। और इसके जो लेफ्ट ओवर टॉपिक्स हैं वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी। अगर आपको इनसे रिलेटेड कोई डाउट हो या किसी और चैप्टर से, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Hope you guys like the video. Thanks for watching. Bye bye and yeah don't forget to subscribe.